सस्टिकाल जी सारे नू ते ना नीदा टेस्टी खाना चैनल ते आज जा पतो डेली बिल्कुल ट्रडिशनल अथेंटिक साउथ इंडियन सामबर दी रेस्पी जड़ी है ये शेर करन जा रहे हैं बिल्कुल सेम तो नू टेस्ट मिलेगा टेक्स्चेर मिलेगा और जेडा भी खाएगा तो डेटो रेस्पी जरूर खुछेगा तो एदेली तुसी करना एक कप चैना दाल नू चंगी तरीके ना तो ओके साफ करके थे उनू आपा पानी देविच पी गोके राख देना पंदना तो वी मिनट ली एन्ना समा काफी रंद है चाहे तुसी नॉर्मल पानी देविच डिप है नू कर दो ते फेर नू इद्दा जदो डूबी नू पानी देविच पंदना वी मिनट हो जाने फिर अच्छे तरीके ना मल के तो ओके एनू पानी नू जड़ा हैगा तुसी डिसकाड कर देना है जनी के सोट देना ते दाल नू आप यूज करांगे उन जेकर तो अनू लगे कि तो अडि दाल नीचे लागन जावे तो तुसी चाओ त अद्दा कप वद्ध भी पास आगदेओं क्योंकि दाल अपनो बिल्कुल पतली चाही दिये सामबर देविच दाल बिल्कुल पतली हुन दिये क्योंकि बाकी ची जनाने काफी गाड़ी हो ज लगवावाँगे एदी वजाना नमकते हल्दी दी वजाना डाल अपनी बॉइल होके बार नहीं आएगी ठीक है जी तो इनू अराम दारीना पांज तो शे यह हो सगद है साथ भी जे विसलादन दिया ताम ही कोई प्रॉब्लम नी हो इनू लगद दो अराम दारीना नो पांस सांबर मसाला रेडी कर दें आज आपा सांबर मसाला भी करेही बनावाँगे एदेली तुसी एक कड़ाई या फ्राई लेल नहीं है तेज आपा ड्राइ रोस्ट करांगे कुछ कम साले जी देली सब तो पहला मैं दो चम्मच या कैलो एक टेबल स्पून दे करीब ले जाओ अद्ध चम्मच मिध्यान दिए फांगे एक चम्मच अपा पांगे यहान फिरहिं सख अने थी दाल एक चम्मच अपा पांगे और्द दाल ब्लेक मादी दाल했습니다 मिर्चांक ट्केत, हाज ङख अने वरत नहीं हंन्त तो चार सुक्कियां लाल मिर्च शै पा futur ऑपना नही तोड़ा ड्राय रोस्ट करांगे थीक है मैं फास्ट फोवर्ड तो अनु दिखा हुआंगी बटा सीनु अच्छे तरीके ना रोस्ट किता सीनु काला भी नी करना ते नमी भी नी एचे शड़नी जदो तो अनु लगगे रोस्ट हो गया फिर जाता है दे विचे कोको नड़ शोट शोट टुकड़े पादो सुके ठूटी दे या फिर तो उसी कोको नड़ बुरादा यदा पास आगदे हो बुरादा पाना ता बिल्कुल लास्ट दे पाना गैंस नु बंद करके ताके बरन ना हो जे फिर चे कड़ी पत्ता पाना मेरे कुल है नहीं सिया जिसो मैं त अगर आप मसाले यूज करांगे ते मसाले तेस्ट नू डैमेज कर देगी ठीक है जी फिर एक चीज आपा हूर पावाएंगे जीद ना इस मसाले नू रंगत ते टेस्ट मिलेगा ओँ है अपनी हल्दी ते बिल्कुल एक चौथाई चम्मच या थोड़ी जी दो चार जीद करीव हल्दी पागे मिक्स करके निउट्री ब्लेंडर देविच या डॉड़ाय कीसे ब्लेंडर देविच इनों अपा ग्राइंड करके पावडर दी फॉर्म देविच रेडी कर लेन है जेकर तुसी एन्नना ताम चम नहीं करना चान दे तोसी किसे भी चंगी कंपनी दा सांबर मसाला कार विच रेडी मेट भी लिया सकते हो तो हून आप अपनी डाल देख देया है दाल बिल्कुल कुल चुकी अच्छे तरीके दे नाल एदा ही अपनों चाही दी सिगी जी ते इदर आपा हूँ आपा सांबर बनाने है ते उदे लिए आपा की करांगे एक टेबल स्पून दे करीब देसी की लिया है तुसी चाहो ता इता हांते सरों ता तेल भी ले सकते हो उने दे विचे पा देता एक बड़ा चंचा पार के आपा राई या तुसी मस्टर्ड सीड भी पा सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं दो ना कोई विचे यूज़ कर लो चाहे ठीक है जी एक क्योंकि साउथ इंडियन डिश्ट दे विचे जड़ा राई दा काफी बड़ा रोल हुंदा है तो इन्हें जरूर इस्तेमाल करो इस तो बाद तुसी एक छोटी जी कटोरी ज पावी लोंगे तामी कोई गाल नी कोगे देन अलवी बदिया टेस्ट बाद जन्द है तेदे विच आप एक चीज में तो नू दिखाना पूल गी एक चथाई दे करीब हिंग पाउडर भी पाया सी ठीक है जी तो अच्छे तेकन आप पून लो नाली हरी मिर्च चॉपकी पून लो गॉर टेस्ट जदो थोड़ा ट्रांस्पेरंट होन रगगे बाकी दे मसालिया पाउदो पाने ने पहला आप वेट करने की थोड़ा जड़ा ट्रांस्पेरंट हो जाए ठीक है जी तो तूसी देख सकते हों कि जड़ा प्याज जिन्ना अपायनू पुन नाचंद पेठा पाले जीदा की काफी वड़ा रोला सांबर नू बना आंदे विच थोड़ी जी आप लॉक की पाली है सारी जड़ी जड़ी आप लॉक की पाली है थोड़ी जी गाजर पालो हाफ तो भी हाफ कटोरी एक टेबल स्पून दे करीब चॉप कीती होई गोपी पालो जी इक टेबल स्पून चॉप कीता होया या ब्रीक कट्या होया शिमला मेर चपालो ते फिर नाल ही तुसी जी पाउचाओ तद नाल टमैटो पालो नहीं ते ननो थोड़ा जब नन तो बाद टमैटो एड़ कर लो तो इनननो अपा हुन थोड़ी की देर पकावांगे क्योंकि जालता साथी ओल्ड़ी पकी होई है सो जाता के है एटी परसेंट कुक नी हो जांदा आप आनू पकांदे रहांगे ते होने दे विच नमक एड़ करांगे नमक और से सावना पाना है क्योंकि आपा दाल दे विच भी पाया है सो उस चीज नूं मद्दे नजे राख दे टेस्ट डिवलप हो जे ते सारे जिडियां सब्जियां अपने फ्लेवर भी देन मसाला भी अपने फ्लेवर देवे ते बहुत ही सोना ते टेस्टी सामबर अपने इस तरह बनेंगा तुसी नानी दा टेस्टी खाना चैनल नो जेकर हले तक सब्सक्राइब नहीं कीता तब सब्सक्राइब करो बेल आइकन दबाया करो ते अपने परावनल भी शेयर करया करो हुन हल की जी बिल्कुल एक चुथाई अपने अगेन पाई है तांके सब जियन भी करंगत मिल जे ते उस तो बाद देगी मिर्च पामांगे एदे वी चे देनाल कलर भी काफी अच्छा आ प्लस थोड़ा स्पाइसी होजेगा तो बिल्कुल भी ना सोचियो ज्यादा तिक्का होजेगा क्योंकि देगी मिर्च काट दिखिए अपने कोली इमली दा पानी है ठीक है फिर इस तो बाद इमली दा पानी आप पाएदे वीच शिफ्ट कर दांगे ए मिल्कुली रेड़ी पाना है जी थोड़े पानी दे वीच ते इमली दे पानी दे चैनू हलका रासमी सा जदो होजे ते थोड़ी देर लेनू ए दंटाक के सेम ग्यांसकार के अच्छे तरिके ना कूक होन दो फेर दाल जदो तुसी पाऊंगे तानू लग्या जादा गाडा संबरा तैनू तु ज़वी तुसी पाऊंगे हमेशा बॉइल या फिर गरम पानी पाऊंगे होन अपनी जड़ी सर्जी हो 80-90 परसंट पाक चुक्की है ते होने इस पजीशन ते आप जड़ी दाल बनाई सी एदर वीचे शिफ्ट करदांगे तो थोड़ा जा पानी होर पाता सी मैं ताके इह सामबर जाधा जेड़ा पतला भी नहीं होना चाहिए ते गाड़ा भी नहीं होना चाहिए रणिंग पजीशन होना चाहिए तो अपना सामबर अल्मोस्ट बनके रेडी है वीडियो चंगी लगी तक लाइक शेयर करें वीडियो ने अंट तक देखने ता बहुत बहुत तान वाद मिल रहे हैं काल नों किसे नवी वीडियो थेंक ये सो मत